भारत देश के लिए क्रिकेट एक खेल नहीं है, बल्कि एक इमोशन है, जिसमें क्रिकेट के लिए प्यार उमदाज कर आता है आईपीएल के समय। हजारों लोग स्टेडियम से और करोड़ों लोग घरों से इसका आनंद उठाते हैं। आईपीएल बीसीसीआई के द्वारा हर साल अप्रैल और मई के दौरान आयोजित करा जाता है। दुनिया में सबसे ज्यादा ऑडियंस वाली क्रिकेट लीग भी आईपीएल ही है। आज से चौदह साल पहले आईपीएल की शुरुआत हुई थी, तब से यह लंबा सफर तय कर चुकी है। दोस्तों, आज के वीडियो हम बताएंगे आईपीएल की पूरी कहानी। इस सब की शुरुआत हुई 2007 में, जब जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइज ने इंडियन क्रिकेट लीग आईसीएल की शुरुआत की। इस लीग के पास बीसीसीआई और आईसीसी का सपोर्ट नहीं था। उसके बाद बीसीसीआई ने अनाउंस करा कि वह अपनी खुद की टी ट्वेंटी टूर्नामेंट की शुरुआत करेंगी और उसका नाम होगा इंडियन प्रीमियर लीग। आईपीएल के पीछे के मास्टरमाइंड थे बीसीसीआई के वाइस चेयरमैन ललित मोदी। उन्होंने कहा कि आईपीएल इसलिए शुरू किया जा रहा है कि देश की यंगर ऑडियंस भी इससे सके और देश का ज्यादा से ज्यादा टैलेंट को बड़े स्टेज पर खेलना का मौका मिल सके। शुरुआत में आईपीएल में आठ टीमों ने हिस्सा लिया और इसमें टर्म्स एंड कंडीशन भी रखी गई थी, जिसमें प्लेइंग इलेवन में चार से ज्यादा खिलाड़ी दूसरे देश के नहीं हो सकते। यही कदम इसलिए उठाया गया था कि इस लीग में ज्यादा से ज्यादा हमारे देश के खिलाड़ी खेल सके। आईपीएल के पहले सीजन में पाकिस्तान खिलाड़ी भी शामिल थे। इस वक्त शोएब अख्तर के केआर में, शाहीन आफरीदी डेक्कन चार्जर्स में और शोएब मालिक दिल्ली डेयरडेविल्स में थे। इसके बाद पाकिस्तान प्लेयर को बैन कर दिया। आईपीएल पहले साल से ही ज्यादा ऑडियंस इकट्ठे करना लगा। 2010 में ए अनाउंस करा कि आईपीएल दो और टीम जुड़ी जाएंगी, पुणे वॉरियर्स और कोची टस्कर्स केरला। पर बीसीसीआई हुई अनबन के साथ कोची टस्कर्स केरला को टर्मिनेट कर दिया और बाद में सनराइज हैदराबाद आई। उसके बाद आई बड़ी कंट्रोवर्सी। 2015 में मैच फिक्सिंग की वजह से कई खिलाड़ी और टीम पर इल्जाम लगाए गए। इसमें तीन खिलाड़ी पर लाइफ टीमें बैंड भी लगाया गया, जिनमें श्रीशांत का भी नाम शामिल था, जबकि ऐसा साबित नहीं हुआ कि श्रीसंत ने फिक्सिंग की थी। और चेन्नई सुपर किंग्स और राजस्थान रॉयल्स को दो साल के लिए सस्पेंड कर दिया। अभी आईपीएल में टोटल टेन टीम है। 2022 में दो और टीम जुड़ी गई, जिसमें गुजरात टाइटंस और लखनऊ सुपर जायंट्स भी है और गुजरात ने पहले ही सीजन में ट्रॉफी अपने नाम की।